दुनिया भर में विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हो रहे विकास को देखकर मैं स्तब्ध हूँ। पहले लोगों को हाथ से फसल काटनी पड़ती थी, अब ट्रैक्टर की मदद से ये कितना आसान हो गया है। नवाचार हमारे चारों ओर है। इसी तरह भविष्य में हमारे पास उड़ने वाली कार हो सकती है जो ट्रैफिक में नहीं फंसेगी। आप सभी जानते हैं कि आने वाले समय में technology बहुत आगे बढ़ेगी। अब businessman Tansu Yeğen ने एक वीडियो शेयर किया जो वायरल हो गया। वीडियो में एक व्यक्ति को अपनी पीठ पर jetpack रखे हुए देखा गया, जिसमें से आग की लपटें निकल रही थी। वह एक स्थान से दूसरे स्थान पर बड़ी छलांग लगाता हुआ एक सहज लैंडिंग के साथ वीडियो समाप्त हुआ। वीडियो शेयर किया गया और हर कोई इससे हैरान रह गया। इसे 24 लाख बार देखा जा चुका है और इसमें कई comments आए हैं। कई लोगों ने उनकी तुलना मार्वल के आयरन मैन से की। अब क्या ये वाकई सुरक्षित है? ये एक बड़ा प्रश्न चिन्ह है। यहाँ कुछ हुआ है। एक 50 वर्षीय दक्षिण कोरियाई व्यक्ति Gujarat के मेहसाणा ज़िले में जहां वह Paragliding कर रहे थे। कैसे उनका पैराग्लाइडर संतुलन बनाए रखने में नाकाम रहा, जिसकी वजह से वह ज़मीन पर गिर पड़े। पीड़ित के दोस्त उसे अर्ध बेहोशी की हालत में एक निजी अस्पताल ले गए, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। डॉक्टरों के मुताबिक गिरने के सदमे से शख्स को हार्ट अटैक आ गया। यह 24 दिसंबर 2022 को हुआ था। ऐसी ही एक घटना Maharashtra के धोबी इलाके में इसी तारीख को हुई। पायलट के साथ एक शख्स Paragliding करने गया था। Paragliding के दौरान हार्नेस फेल होने के कारण वह गिर गया। उसकी मौके पर ही मौत हो गई, लेकिन Paragliding का पायलट सुरक्षित रहा। पीड़ित की उम्र महज 30 साल थी। इस तरह के कई हवाई नवाचार मौतों का कारण बन रहे हैं। क्या आपको लगता है कि नवाचार अच्छे हैं या हमें पुराने समय का पालन करते रहना चाहिए? हमें comments में बताइए।